हेलो एवरीवन, आप सभी का Cheezy Code में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Asynchronous JavaScript के बारे में बात करेंगे, देखेंगे कि Synchronous क्या होता है, Asynchronous क्या होता है, सिंगल थ्रेड से क्या मतलब है और भी बहुत कुछ। तो शुरू करते हैं हमारा लेक्चर। तो सबसे पहले बात करते हैं JavaScript पे single-threaded। तो इससे क्या मतलब है? तो सिंपल कॉन्सेप्ट है, एक समय पे सिर्फ एक ही काम होगा, कोई multitasking नहीं होगी। अगर मैं ह्यूमंस की बात करता हूँ तो हम मल्टीपल काम एक साथ कर रहे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं टीवी भी देख रहा होता हूँ, अपना फ़ोन भी चेक कर रहा होता हूँ, खाना भी खा रहा होता हूँ, तो यहाँ पे हम लोग मल्टीपल काम कर रहे हैं। बट JavaScript के केस में क्या होता है, एक समय पे सिर्फ एक ही काम हो रहा होगा। तो इसको कोड के थ्रू समझते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने तीन कंसोल डॉट लॉग लगाए हुए हैं, वन टू थ्री। तो इसको रन करते हैं। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं वन टू थ्री आया है, एक्सपेक्टेड था, यही आउटपुट आना चाहिए था। तो यहाँ पे कोड कैसे एग्जीक्यूट हो रहा है, सबसे पहले हमारी ये वाली लाइन चली, उसके बाद हमारी ये वाली लाइन चली। मतलब ये वाली लाइन हमारी तभी चलेगी जब हमारा ये वाला कोड एग्जीक्यूट होगा। तो इस तरीके से एक समय पे सिर्फ एक ही काम हो रहा होता है, इसको हम लोग single-threaded कहते हैं। अगर मैं इसको यहाँ पे अलर्ट में कन्वर्ट कर देता हूँ, अब इसको रन करते हैं, तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं। सबसे पहले हमारा वन आया है, उसके बाद हमारा अलर्ट आ गया है। अब ये अलर्ट जब तक बंद नहीं होगा तब तक हमारी ये वाली लाइन एग्जीक्यूट नहीं होगी, मतलब हमारा ये वाला कोड जब तक एग्जीक्यूट नहीं होगा जब तक हमारी ये वाली लाइन एग्जीक्यूट नहीं हो जाएगी। तो इस तरीके से जो हमारा कोड होता है वो लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूट होता है सेम टाइम पे, इसलिए इसको हम लोग Synchronous code कहते हैं। अब जैसे मैं यहाँ पे ओके प्रेस करूँगा तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं थ्री आ रहा है। तो इस तरीके से ये Synchronous code काम करता है, जब तक हमारा ये वाला ऑपरेशन पूरा नहीं होगा हमारी ये वाली लाइन एग्जीक्यूट नहीं होगी। तो ये जो हमारी अलर्ट वाली कॉल है इसको हम लोग blocking कॉल भी कहते हैं, क्योंकि हमारे आगे वाले कोड को ब्लॉक कर देती है। जब तक हमारी अलर्ट की कॉल पूरी नहीं हो जाती तब तक हमारे आगे की स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट नहीं होंगी, मतलब वो ब्लॉक हो जाएंगी। तो इसी अप्रोच से हमारा JavaScript का कोड एग्जीक्यूट होता है लाइन बाय लाइन और सेम टाइम पे। तो इसको हम लोग Synchronous कहते हैं, या आप इसे blocking भी कह सकते हैं। बट इस अप्रोच में एक प्रॉब्लम है। अब सपोज मेरे पास एक ऐसा टास्क आ जाता है जो ज़्यादा टाइम लेता है, तो उसकी वजह से क्या होगा, मेरा आगे वाला कोड जो है वो एग्जीक्यूट नहीं हो पाएगा। जब तक मेरा वो वाला टास्क कंप्लीट नहीं हो जाता मेरा आगे वाला कोड एग्जीक्यूट नहीं होगा। और ऐसे हमारे पास बहुत सारे टास्क होते हैं JavaScript के अंदर। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे सर्वर से कोई डेटा फेच करना है तो वो कुछ मिली सेकेंड्स लेता है उसको कंप्लीट होने में, तब तक हमारा कोड जो है वो रुका रहेगा। सिमिलरली अगर मैं कोई इमेज मैनिपुलेट कर रहा हूँ तो वो भी एक टाइम कंज्यूमिंग टास्क है। अगर हमारी कोई बड़ी इमेज होती है उसको मैं मैनिपुलेट कर रहा हूँ, उस पर कोई फिल्टर्स अप्लाई कर रहा हूँ, तो वो एक टाइम टेकिंग टास्क है। अगर मैं कोई लार्ज प्राइम नंबर फाइंड करने की कोशिश करता हूँ तो वो भी एक टाइम कंज्यूमिंग टास्क है। तो इस तरीके से हमारे पास डिफरेंट टास्क होते हैं जो कि टाइम कंज्यूमिंग होते हैं। अगर मैं इनको सिंक्रोनसली एग्जीक्यूट करूँगा तो ये हमारा आगे का कोड भी एग्जीक्यूट नहीं करने देंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरी स्क्रीन पे कोई टेक्स्ट बॉक्स है या फिर कोई बटन्स हैं, उन पे मैं जो क्लिक का कोड लिखता हूँ या मैं उन पे टाइप करने पे कुछ कोड एग्जीक्यूट कराना चाहता हूँ तो हमारा वो वाला कोड भी एग्जीक्यूट नहीं होगा, क्योंकि जो हमारा JavaScript है वो इसी में ही उलझा हुआ है। मतलब वो पहले इस ऑपरेशन को कंप्लीट करेगा तभी आपके इवेंट प्रोसेस करेगा वो। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम लोग Asynchronous code लिखते हैं जो कि non-blocking होता है। Non-blocking से मतलब ये है कि वो हमारे कोड को ब्लॉक नहीं करेगा। अगर कोई ऑपरेशन जो है वो टाइम ले रहा होगा तो वो उसको एसिंक्रोनसली एग्जीक्यूट करेगा और हमारा आगे का कोड एग्जीक्यूट हो जाएगा।
तो इससे क्या होगा, जो हमारा थ्रेड होगा वो फ्री हो जाएगा, वो हमारे आगे के ऑपरेशंस परफॉर्म करता रहेगा। और जैसे ही वो हमारा टाइम कंज्यूमिंग वाला टास्क जो है वो कंप्लीट हो जाएगा तो हमें इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि भैया वो टास्क कंप्लीट हो चुका है, अगर आपको कुछ करना है तो आप कर सकते हो। तो इस तरीके से हमारा Asynchronous code काम करता है। तो इसको एक एग्जाम्पल से भी समझते हैं। तो यहाँ पे मैं एक फंक्शन डिफाइन करता हूँ। तो ये मैंने एक सिंपल फंक्शन डिफाइन किया है रन टास्क के नाम से, और यहाँ पे मैंने एक फॉर लूप लगाया है जो कि एक लार्ज नंबर तक लूप चलाएगा। लूप के अंदर वो कुछ कर नहीं रहा है, सिंपली एक लूप लगाया हुआ है जो कि हमारा इतने नंबर तक एग्जीक्यूट होगा। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक कंसोल स्टेटमेंट लगाई है, तो इसको रन करके दिखाता हूँ। तो इस तरीके से मैं इसको एग्जीक्यूट करूँगा, तो इसको रन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे सबसे पहले वन आ गया और टू और थ्री थोड़ा टाइम ले रहे हैं, क्योंकि ये जो हमारा फॉर लूप है ये बहुत बड़े नंबर तक चल रहा है, तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा और उसकी वजह से क्या होगा कि हमारा आगे का कोड भी एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम लोग Asynchronous Programming का यूज़ करते हैं। तो एक और एग्जाम्पल देखते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं एक बटन डिफाइन करता हूँ और इस पर एक ऑन क्लिक फंक्शन एग्जीक्यूट कराते हैं। तो इस बटन पे कोई टेक्स्ट देते हैं। तो ये हमारे पास बटन आ रहा है। अब मैं दोबारा से इसको रन करता हूँ तो और इस बटन पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे जब तक हमारा ये वाला पोर्शन एग्जीक्यूट नहीं हो जाता तब तक हमारा बटन का क्लिक कॉल नहीं होगा। मतलब जो हमारा कोड है वो यहीं पे रुका रहा, जब तक हमारा ये वाला कोड पूरा नहीं हो गया तो हमारा कोई भी कोड एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है। तो इसी चीज़ को सॉल्व करने के लिए हम लोग Asynchronous code लिखते हैं, क्योंकि हमारे पास मल्टीपल ऑपरेशंस होते हैं जो कि टाइम टेकिंग होते हैं। अब सपोज यहाँ पे मैं कोई नेटवर्क कॉल मारता और जब तक हमारी नेटवर्क कॉल कंप्लीट नहीं हो जाती, मतलब हमारे पास डेटा नहीं आता, तब तक हम लोग रुके रहते हैं। तो उस मोमेंट तक हमारा यूज़र जो है वो बैठा रहता, हमारी एप्लीकेशन जो है वो हॉल्ट हो जाती। ना तो वो बटन पे क्लिक कर सकता है क्योंकि बटन का क्लिक कुछ काम नहीं करेगा, ना तो मैं कुछ टेक्स्ट बॉक्स पे टाइप कर सकता हूँ, अगर मेरी स्क्रीन पे कोई टेक्स्ट बॉक्स है तो उन पर भी मैं टाइप नहीं कर पाऊँगा। तो इस तरीके से हमारा कोड जो है वो हॉल्ट हो जाता। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम लोग Asynchronous Programming का यूज़ करते हैं। कॉल बैक्स हो गए, प्रोमिसेस हो गए, एसिंक अवेट हो गए, तो इनके ऊपर आगे बात करेंगे। तो अभी के लिए एक रियल लाइफ एग्जाम्पल देखते हैं कि हमारी रियल लाइफ में भी इस तरीके की जो प्रॉब्लम्स आती हैं उनको हम कैसे सॉल्व करते हैं। अब सपोज एक शूज़ की दुकान है, वहाँ पे शूज़ बेचे जाते हैं। तो हमारे पास एक बंदा है जो कि सारा काम करता है। वो डिस्ट्रीब्यूटर को कॉल भी करता है कि भैया जूते चाहिए, अगर कस्टमर्स आते हैं तो उनको जूते भी दिखाता है, उनका साइज़ नाप के उनको जूते के साइजेस दिखाता है, तो वो सारे काम कर रहा होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो बंदा है वो एक काम पे बहुत ज़्यादा देर नहीं लगा सकता है। अगर वो डिस्ट्रीब्यूटर को कॉल कर रहा है तो उसे जल्दी से निपटाना होगा जिससे वो कस्टमर को सामान दिखा सके। अगर वहाँ पे मल्टीपल कस्टमर्स आ गए हैं तो उनको उसको हैंडल करना होगा, सबको थोड़ा थोड़ा टाइम देना होगा। बट अगर वो किसी भी एक टास्क पे ज़्यादा टाइम स्पेंड कर देगा तो लोग नाराज़ हो जाएंगे और चले जाएंगे। तो रियल लाइफ में इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक नया बंदा रख लेते हैं। तो ये नया बंदा क्या करेगा, हमारे वेयर हाउसिंग वाले काम कर लेगा, या हमारा सामान निकाल के लाना है वो वाला काम कर लेगा, या डिस्ट्रीब्यूटर को कॉल करना है तो वो वाला काम कर लेगा। तो ये सारे काम ये नया बंदा कर लेगा। तो ये जो हमारा मेन बंदा था वो सिर्फ कस्टमर्स को सामान दिखाएगा और जितने भी बैक एंड वाले काम थे वो दूसरा बंदा हैंडल कर लेगा। तो सेम यही चीज़ हम लोग JavaScript में भी अप्लाई करेंगे।
अब सपोज़ ये मेरी एप्लीकेशन है, यहाँ पे हमारा JavaScript का कोड एग्जीक्यूट हो रहा है तो जितना भी काम है हमारी एप्लीकेशन का वो ये JavaScript का कोड कर रहा है। तो अगर कोई बड़े टास्क आ जाते हैं, जैसे कोई नेटवर्क कॉल से मुझे डेटा लेके आना है या कोई बड़ा टास्क है, तो उसके लिए हम लोग किसी की मदद लेंगे। तो यहाँ पे हम लोग जो मदद लेते हैं वो हम अपने ब्राउज़र से मदद लेते हैं। कोई भी ब्राउज़र हो सकता है आपका। हम ब्राउज़र को कहेंगे कि भैया हमारा ये वाला काम कर दो, वो हमारे लिए वो काम कर देगा। जैसे ही वो काम हो जाएगा तो वो हमें बता देगा कि आपका ये वाला काम हो गया। तो ब्राउज़र हमारे लिए नेटवर्क रिक्वेस्ट मारेगा, ब्राउज़र हमारे लिए कोई टाइमर सेट करेगा। अब JavaScript जो है वो single-threaded है, कोई भी एक टास्क पे वो ज़्यादा टाइम नहीं दे सकती है। तो जितने भी हमारे लॉन्ग रनिंग टास्क होते हैं वो हम अपने ब्राउज़र को दे देते हैं। तो हमारे बिहाफ पे ब्राउज़र एग्जीक्यूट करता है उनको। जब वो टास्क कंप्लीट हो जाते हैं तो वो हमें बता देता है कि आपका टास्क कंप्लीट हो गया है, उसके अकॉर्डिंग हम एक्शन परफॉर्म करते हैं। तो इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। तो यहाँ पे मैं एक set time out function call करता हूँ, सेट टाइम आउट, और यहाँ पे मैं एक फंक्शन पास करूँगा जो कि हमारा कॉल बैक होगा। और यहाँ पे मैं टाइम पास करता हूँ फाइव थाउजेंड, मतलब पाँच सेकंड के बाद हमारा ये फंक्शन एग्जीक्यूट होगा। और इसके अंदर हम लोग कंसोल डॉट लॉग लगाते हैं टू। तो ये वाला जो कोड है हमारा, ये हमारा asynchronous code है, मतलब ये non-blocking है। सबसे पहले वन आएगा आउटपुट में, उसके बाद थ्री आएगा, और पाँच सेकंड के बाद हमारे पास ये फंक्शन एग्जीक्यूट होगा जो कि हमारा लॉग करेगा टू। तो इसको रन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वन थ्री आया और पाँच सेकंड के बाद हमारे पास टू आएगा। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं टू लिखा आ गया। तो देखते हैं एग्जीक्यूट कैसे होता है। तो सबसे पहले वो यहाँ पे पहुँचा, उसने ये वाली लाइन को एग्जीक्यूट कर दिया, तो यहाँ पे आउटपुट आ गया वन। उसके बाद वो यहाँ पे पहुँचा, उसने देखा ये तो सेट टाइम आउट है, यानी ये asynchronous फंक्शन है। तो उसने ब्राउज़र को बोल दिया कि भैया तुम टाइमर शुरू कर लो पाँच सेकंड का, जब पाँच सेकंड कंप्लीट हो जाए तो मुझे बता देना, मैं ये वाला फंक्शन एग्जीक्यूट कर दूंगा। उसके बाद वो आगे बढ़ गया, टाइमर लगा के आगे बढ़ गया। वो रुका नहीं कि पाँच सेकंड होंगे तभी मैं एग्जीक्यूट होऊंगा, वो पाँच सेकंड के लिए रुका नहीं है क्योंकि हमारा non-blocking code है। सीधा वो यहाँ पे पहुँचा, उसके बाद उसने थ्री प्रिंट किया तो हमारे यहाँ पे थ्री आ गया। अब ब्राउज़र जो है वो टाइमर चला रखा है उसने, तो ब्राउज़र का जैसे ही पाँच सेकंड पूरे हो जाएंगे तो वो JavaScript को बता देगा कि भैया तेरा काम पूरा हो चुका है, जो तूने मुझे काम बोला था वो कंप्लीट हो चुका है, ये ले फंक्शन, ये एग्जीक्यूट कर दे। तो JavaScript को ये वाला फंक्शन मिल जाएगा, वो इसको एग्जीक्यूट कर देगा। तो हमारे पास आउटपुट में आ जाएगा टू। तो इस तरीके से हमारा asynchronous code काम करता है। तो ये वाला जो हमारा फंक्शन है इसको हम लोग कॉल बैक कहते हैं। कॉल बैक के बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। जब हमारा काम पूरा हो जाएगा तो हमारा ये वाला फंक्शन एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो ये हमारी फर्स्ट अप्रोच है जिसके थ्रू हम अपनी asynchronous वाली प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। उसके बाद हमारे पास प्रोमिसेस आते हैं, प्रोमिसेस के बाद हमारे पास एसिंक अवेट है, तो इनको आगे वाली वीडियोस में कवर करेंगे। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें। अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।
ये लैंग्वेज भी सीख लो, वो लैंग्वेज भी सीख लो, जीवन एक रेस है, ऊपर चढ़ना सीख लो, हो जाए जब सब कुछ घुट घुट मरना सीख लो, उठा के बस्ता नाप के रास्ता, हर कोई चला है आईटी में, IT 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 में, IT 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 IT.